यूद सर्विस एंड स्पोर्स डिपार्टमेंट ने पुँच जिला ताइकवांडू एस्सोशेशन के सहजोग से पुँच टाउन से शिव खोड़ी तक ट्रेकिंग प्रोग्राम आयुजित किया ट्रेकिंग प्रोग्राम में करीब सत्र बच्चों ने हिसा लिया इस प्रोग्राम का मकसद बच्चों को ना केवल ट्रेकिंग करवाना था बलकि क्रोणा महमारी के दवरान बच्चों को तानाव से मुक्त करवाना था जल्दी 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 जब आप अब हुआ ऑग आप इस पीड़ा अब बहुत बढ़िया इवेंट और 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 ऑगनाईज़ करवाया आप जानते हैं कोवीड की वज़ा से बिल्कुल बच्चे घर में बंद से हो गये थे आला कि कुछ दिन पहले कुछ गैडलाइन आई थी जिनमें स्टेडियम वगेरा ओपन करने की गैडलाइन थी तो बच्चे स्टेडियम जाना स्टार्ट हुए तो आज एस्टेशन की तरफ से मैं मुमारखबात देना चाहूंगा इनको कि इन्होंने इतना अच्छा ट्रेंगा ओठीक हुती है हमने दो तीन गेंटे यहां गुजा रहे हैं वहां दिए तो आज हमने पुंच टाइकॉंडो एस्टेशन की तरफ से सबी जितने भी टाइकॉंडोब के बच्चे हैं उनको एक हिल ट्रेनिंग कराई है जैसे कि आप सब जानते हैं कि करोना काल मे बच्चे सब अंदर भर पे बंदी रहे गे थे कोई जादा इनकी activity नहीं थी और कोई expenditure भी नहीं था इसलिए आज हमने एक शुट्टी वला दिन है और साथ में बच्चों को एक ट्रेकिंग पे लेके आए हैं जिससे बच्चे काफी खुश है और प्लस इनका fitness program भी बहुत आज हमारे पूरी टाइकवांडो टीम इधर हिली एर में आया है या ट्रैकिंग इवेंट करने के लिए इधर आके हमने fitness की, exercises की और इधर आके हम सब को हमारी पूरी टाइकवांडो टीम को बहुत ज़दा अच्छा लग रहा है कि इधर ग्रीन जी है, नाच्रल ब्यूती ह हम सब को बहुत ज़दा खुशी है, मेरा नाम लवन्याडाबर है, मैं टाइकवांडो की स्टूडेंट हूँ, आपको पता है कि COVID-19 के दोरान हम सिर्फ ग्राउंड नी जा पाते थे, कहीं बार नी जा पाते थे, लेकिन हमारे कोच्स राजिंदर सर ने हमें यहां पर लाया हिली एरिया में लाया, हम बहुत अनरजेटिक हैं और बहुत खुश हैं यहां पर आपको आपको आपडेट रहे हमारे साथ अपर इपाटेश में प्लीस कोंटेग रहे हमारे साथ